काफी तेज आंधी है क्योंकि पुरा पटना ही अंधेरा अंधेरा होने वाला है अब पुरा देर में हलो दोस्तों तो कैसा आई होप आप लोग अच्छे होंगे और सौंग बॉय चैनल में आप सभी लोग का स्वागत है अब पटना में आंधी आ चुकी थी और काफी तेज होबा था तो दो तीन चार जागे हाइलेट हो चुका था तो मैं आप लोग को वह चीज दिखाऊंगा जो अभी पटना में आंधी लेके चली गई है तो तीन चार घड का टीना उना भी कवर्ड चुका है आंधी आना स्ट क्या शुका है प्टना में और काफी तेज हम यह काफी जोड से आंधी आ रहीए और यह सब तो देख सकते हैं कम आ प्टना में अब नहीं पराटना मतार कमें लुए चांड तेज है तने हैं ऊज़िफा होलेंगा तो पांड उहसाइं कि देख सकता हैं छिर्श पूड weekend weekend to meet क्योंकि पूरा पटना ही अंधेरा अंधेरा होने वाला है अब पूरा देर में दखता है कि और देख सकते हैं पूरा पटना दूली-दूली हो चुका है यहां पे और हर चागे से सब ची जूड के आ रही है इदर गाय गाट के तरफ अब इदर का तो पुरा कड़का टूर चुका है अब पटना को रेलाक्स भी चुका है क्योंकि अंदर पानी भी आ चुका है वाह वहाँ पे देख सकते हैं पुरा कड़का टूर चुका है वहाँ पे और काफी लोग इंजुआई भी कर रहे हैं आपे आंधी पानी का काफी लोग इंजुआई कर रहे हैं और ये जो मेरे सामने पेर है काफी ज़्यादा हीर रहा है इतने तेज हवा है और सामने से तो आप देख सकते हैं धूल पुरा उठ रहा है काफी ज्यादा धूल उठ रहा है यहां पर बारिश होना इस्टार्ट हो गई है अब थोड़ा से अंदर पानी रुक चुका है और बारिश होना इस्टार्ट हो चुका है देख सकते हैं बुन्दी बुन्दी बारिश हो रही है अब महौल भी सही हो गया है हर तरप का अब बादल सफेद होना इस्टार्ट हो गया इस साट से इस साट से अभी आप लोग देख सकते है इनाइटी के तरप उधर जो है अभी बादल घेरे हुआ है क्योंकि उधर से बारिश होना ही स्टार्ट हो जाएगा काफी तेज बारिश होगी पट्डा में अब तेज बारिश होना ही स्टार्ट हो गया है तो अगर आप लोगो वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक सस्क्राइब करना ना बुलना और ये आंधी को शेर जरूर करना